अगर अब मेरी चैनल पर नए है तो जो रेड कलर का सब्सकाइब का बटन आता है इसको जरूर दबाएगा और यह अपसुलेटी फ्री है अगर सब्सकाइब किया है तो यह तिंग डिंग डिंग बला वेल बटन आता है इसको जरूर दबाएगा ताकि मेरी हर न्यू वीडिय आपको तुरे मिल जाए हलो फ्रेंड्स वेलकम बारे चानल आज मैं कुछ अलग वीडियो शेयर करूंगी आज मैं डेली ब्लॉग शेयर नहीं कर रही हूं कि काफी दिनों से आसार फ्रेंड्स मुझे यह वीडियो के बारे में पूछ रहे थे बनाने के लिए बहुत भी रहे क्योंकि डेली व्लॉग शूट करना और एक पर्टिकुलर वीडियो शूट करना वो थोड़ा डिफिकल्ट होता है क्योंकि आरेंज करने में टाइम लगता है तो आज के जो वीडियो शेयर करूंगी वह है ऑनलाइन ऑर्गनीक ब्रॉसरी शॉपिंग मेरी पूरी और्गनी किसे मतलब इसली मिल जाते हैं और एज़ वेडियों क्या हैं यह अच्छा ही मिलता है और है जब जरूब में शर्च करना पर एक अर जबडेंगग और मैं जरूरूँ शेयर करूंगी मैं क्यों और की आर वीडियो में शेयर करहोंगी और हाँ कापी सार रे एंस पूछी आपको जो प्रोड़क्ट है इसके ऊपर कुछ सर्टिफिकेशन रहता है वो आपको सिर्फ चेक करना है जो नए है उनको उतना पता नहीं रहेगा हम लोग तो इस लाइन पर काफी साल से साथ आठ सल से है तो इसलिए हमें पता है कौन सा मतलो सर्टिफिकेशन होना चाहिए और मैं दिखाती हूं आपको कैसे करके आप पैचान होगे सर्टिफिकेशन क्या होता है और में जो तीन सर्टिफिकेशन इंडिया में ज्यादा तर प्रोड़क्ट में रहता है वह है इंड जैसे आस्ट्रिलिया का अलेक ब्रेंड है तो इसे साल से वह मतलब इतना कॉमन नहीं है मतलब ज्यादत है जो मसरी बेसिस में रहते हैं और यह तीनों एजनसी इसमें सर्टिफैट ज्यादत है तो आर भी जो जो प्रोडेक्ट में जैसे कॉस्मेटिक वगेरा वो अलेक सर्टिफैट होता है तो वह मैं बाद में किछी और व्लॉग में शेयर करूगी तो पहले शुरू करें तो मैंने आज सामा लेके बैठी हूँ और इसको चाहिए है मैं में बेस देती हूँ और अभी मैं शेयर करूँगी मेरी सारे फ्लार कलेक्शन मैं आटा यूज करती हूँ गेहू का आटा ओर्गनिक गार्डन का और बेशन यूज करती हूँ कॉंसर्स फूड का तो स्प्राउटेड रागी मौर पॉड़िज हिसा से यूज करती हूँ ये नैचरली यूर्ज कंपनी का और ये है मैदा डाउन टुवर्थ बोलके एक कंपनी है उसी काई और ये है थाली पीट थाली पीट भांजनी बोलते है ये है टीटोज ऑर्गनिक बोलके एक ब्रैं और रैस फ्लावर्वर् ये मैं प्योरे शियर बोलके एक ब्रैंड है उसी का ही यूज करती हूँ इए तीनो एक ही ब्रैंड का है पीट रिल शियो और अभी मैं शियर कर repli Cetus श het Okay's Team red for Ontario का यूज करती हूँ और ये है अम्वे मोहन एक यfps करती हूँ है कोलम रैस है ये ब् और ये है अम्बे मोहन, ये जादा तर पुलाव में इससाब से या खिर में भी यूज़ करते हैं, ये थोड़ा फ्रेग्रन्स राइस है, ये मैं ठी टोस का ही यूज़ करती हूँ और जहादा तर मैं खीर जिसमें बनाती हूँ, यह हैं इंद्रियानी राइस, बहुत ही कुश्वु वाला राइस है, थोड़ा स्टिकी टाइप का राइस है, और यह जब बनाऊंगी मैं ज़रू शेर कहरोंगी, यह खीर के लिए यह नॉर्मल राइस इसाब से बहुत और जो नॉर्मल गोल्डन बासमती राइस, जो बॉल राइस मैं यूज़ करती हूँ, उस दिन दिखाया था, यह इस टाइब का होता है, यह सेला बासमती या गोल्डन बासमती हिसाब से जाना जाता है, यह भी और गनी काड़न का ही मैं यूज़ करती हूँ, और अभी मैं शेयर करूंगी पोहा, जो रेड पोहा मैं जादा तर यूज करती हूँ, ये रेड पोहा मैं 24 मात्रा का यूज करती हूँ, ये खाने में बहुत टेस्टी है, नॉर्मल जो वाइट पोहा से जादा टेस्टी है ये, और जो देसी पोहा थे पुराने जमाने में जादा तर यू यह क्यानि द्यूंड हो में आप मेरी सब्स कर्ति का लेक्सट जो यूजिक यह करते हैं और यह करता है मसूर डल में मैं डाउन टू अर्थ के यूज करती हूँ ये अचली होल मसूर डल होता है जो दोनों साइड चिपका हुआ रहता है वो वाला यूज करती हूँ क्योंकि खाने में वो टेस्टी रहता है और ये है औरहाट डल ये भी डाउन टू अर्थ काई है बिना डाल भी डाउन टू अर्ट काई है और यह है उड़त डाल उड़त डाल भी सेम डाउन टू अर्ट काई है यह उड़त डाल अखा वाला है होल है मतलब छिलके वाला नहीं बिना छिलके वाला होल तो यह मैं जब करूंगी धोसा बगेरा तब मैं जरूँ शेयर करूंगी और यह है ब्लैक चना जो काला चना होता है यह भी मैं डाउन टू अर्ट का यूज करती हूँ और यह वटाना बोलता है मतर भी बोलते है सुखी जो मतर होता है यह भी मैं डाउन टू अर्ट का यूज करती हूँ इस टाइप का गोल गोल मतर whole moon dal जो छिलके वाली moon dal होता है green color के ये भी मैं down to earth का use करती हूँ और जो छोले होता है छोले white color की वो मैं निमबारफोल के एक company है इसका मैं use करती हूँ deccan organic इसका मैं जो red color की राजमा होता है ये मैं use करती हूँ और ये आपको दिख रहे है cow pee बोलते है ये इस टाइप का होता है इसको और क्या बोलते है मुझे एक्जेक्टली नहीं पड़ता है तो ये मैं down to earth का use करती हूँ packet खोड़के रखा है अभी मैं spices share कर रही हूँ जो होल अखा जीरा है ये मैं pure in sear का use करती हूँ और धनिया conscious food का है fab india marketing करता है लेकिन जो company है वो conscious food का ही है edge wine, karen seed ये भी मैं fab india के use करती हूँ black mustard और yellow mustard same brand का use करती हूँ nature land world के जो brand है और जो healthy powder है ये organic india का use करती हूँ ये इस टाइप का है packet ये आप fab india का भी use कर सकते हूँ fab india और अरगनिक india का ही marketing करता है jeera powder मैं conscious food का use करती हूँ धनिया powder, coriander powder fab india का मैं use करती हूँ whole red chili जो मैं छॉप के लिए डालती हूँ लाल मिर्च ये मैं five india का use करती हूँ और सबसे ज्यादा question जिसके बारे में आता था वो है कस्मिरी red chili powder ये मैं conscious food का use करती हूँ क्योंकि इसमें color बहुत अच्छा आता है mild spicy chili powder हिसाब से मैं madras chili powder को use करती हूँ ये भी मैं fab india का use करती हूँ अमचुर powder मैं down to earth का use करती हूँ imli मैं conscious food का use करती हूँ kalonji या nigel acid जो black color की होते हैं ये मैं vision fresh brand का use करती हूँ सौंफ और फैनल भी मैं सेम विजन फ्रेस बैंड का use करती हूँ में थी दना मैं fab india यूज करती हूँ इसका packet नहीं है इसलिए डबे में आपको दिखा रही हूँ और मैं ज्यादा तर जो चाट मसाला यूज करती हूँ ये तीनोई fab india का है ये बार्बी क्यू चाट मसाला स्वीटी को फसंद है और ये नॉर्मल जो चाट मसाला है जो सेंड्वीच बगेरा मैं यूज करती हूँ ये वाला चाट मसाला यूज करती हूँ और एक पुदीना चाट मसाला ये भी बहुत अच्छा होता है लेकिन यह सारे और्गनिक नहीं है, नैचरल है और मैं धार चीनी सिनमन स्टीक मैं फैब इंडिया के यूज करती हूँ पोल ब्लाक पेपर है, यह मैं प्योरों सियर का यूज करती हूँ साही जीरा मैं डाउन टू अर्ट का यूज करती हूँ अभी मैं आप शब के साथ मेरी कुछ स्पाइस ब्लेंड जो मसाला हिसाब से यूज करती हूँ वो दिखाती हूँ यह आलू जोल का मसाला बोलते हैं यह आलू ग्रेवी या आलू ड्राइटाइप का यह इसमें यूज होता है यह बहुत टिस्टी है जैसा होता ना बनारस वा के ब्रैंड है इसी काई पुलाओ मसाला के लिए प्योरं सियर का पुलाओ मसाला यूज करती हूँ और सेम प्योरं सियर ब्रैंड काई विसिवेली भात बोलके एक करनाटका का रेसिपी होता है राइस काई इसका मैं मसाला यूज करती हूँ और यह रेसिपी मैं जरूर शे जारेंगे मेरी सीरियल कलेक्षेशन. breakfast cereal में एक मुशली करते हुए, मेरे मुशली में पूसली नरइस और ब्रैंड है उसे का ही, उसी का ही यूज करती हूँ और आरगनिक कान बुसली में यूज करती हूँ, ग्रेन स्टोरीज पूसली कान बॉल के ब्रैंड है, तो आप शोया नगेट्स मेरे पास नहीं है, तो सोया चांक्स था, इसलिए मैंने आप शब के शाय किया और अभी मैं आप शब के शाय करूंगी मेरी पास्ता जो बच्चों को बहुत पसंद है, मुझे भी बहुत पसंद है, पास्ता नूडल्स ये सारे, और सास भी, तो नू कॉन स्ट्राज, ये मैं डाउन टू आट का यूज करती हूँ, और ये स्पगेटी पास्ता, मैं कोला भीटा बोलके एक ब्रैंड है, इसका यूज करती हूँ, ये आपको नेचर्स बास्केट में मिल जाएगा, और ऑनलाइन पे भी कुछ-कुछ है, उसका भी लिंक मैं नी पास्ता होता है, ये मैं डाउन टू आर्थ का यूज करती हूँ, जो पेनी पास्ता होता है, ये भी मैं सेम डाउन टू आर्थ का यूज करती हूँ, मैं नाचर्री यूर्स का यूज करती हूँ, और अभी मैं शॉस बगेरा ये दिखाऊंगी, तो जो टोमेटो केचप संजी भी नहीं ऑर्गनिक का यूज करती हूँ किको बन बोल के एक ब्रैंड है इसका मैं शोया सॉस यूज करती हूँ यह इंडिया पर नहीं मिलता है यह बाहर के वेबसाइट है महाँ पर मिल जाते है उसका भी लिंक मैं नीचे डिसेशन बॉक्स में डाल दूंगी क्योंकि ओर्गनिक स्वया सॉस एक ही ब्रैंड का अभी तक मुझे मिला है यह यूज यह सर्टिफाइड है और दो चीज यह ओर्गनिक नहीं है लेकिन नाचरल है होटन स्वीट रेट चिली गार्लिक सॉस यह नाचरल है यह मैं फैव इंडिया के यूज करती हूँ यह नूडल्स म मैं घर पे खुद बनाती हूँ वह मैं किसी और व्लोग में जरूड शेर करूँगी पीजा सॉस तो मैंने अलिडी शेर किया है पीजा रेशीपी में हकनोडिस का रेशीपी शेयर किया है तो वहां पर भी जाके चेक कर सकते हो कौनसा कौनसा सौक में यूज करती हूँ और इसी काई ऑलिव आलिव आल, एक्स्टर वर्जिन ऑलिव आल यूज करती हूं, यह ग्रिनिश टैप का कलर में आता है, और एक ब्रैंड का ऑलिव आल यूज करती हूं, प्योर एंशियूर का, अलग रीजन का है दोना अलिव आल, इसलिए फलेवर थोड़ा डिफरेंट है, औ मैं मस्टर अल यूज करती हूं, और अर्गनिक इंडिया का, कोकोनाट ओल मैं यूज करती हूं, प्योर निउट्रिशन बोलके ब्रैंड है, यह कुकिंग के लिए, हेर बाडी के लिए, सब चीजों के लिए मैं यूज करती हूं, यह है, भर्जिन कोकोनाट टॉयल, प्योर यह थोड़ा रेडिस टाइब का हल्क का रेडिस टाइब का शुगर है और गुड के लिए यूज करती हूँ यह पाम जागरी देख आपको ब्लाक किश कलर में है यह पाम जागरी मैं कॉंसियोस फूड का यूज करती हूँ यह बहुत चेस्टी होता है यह ऐसा चॉकलेट भी चेसा और अअधा है SOS बोलके एक ब्राइंड है इसका है मैं जागरी पावडर फामे आता है यह यूज करती हूँ और आसाम धूर्गनिक सिटिसी यह मैं फैप इंडिया के यूज करती हूँ यह थोड़ा मोटा टैप करती है मौांट हेगन बोलके एक ब्रांड है उसीका और्गानिक इंस्टेंड कॉफी मैं यूज करती हूँ, यह बहुत टेश्टी होता है, मैं हनी यूज करती हूँ, कॉंस्योस फूट का, नई तो और्गानिक इंडिया बोल के एक ब्रेंड है, उसी का भी, क्योंकि जब मुझे जीसी साब से मिलता है, तो उसका खतम हो गया, त अभी तक यूज करती है, तो यह मैं यूज करने के बाद इसका रिव्यू दूँगी, आप ट्राइ करके देख सकते हूँ, और मैं सॉल्ट के लिए यूज करती हूँ, हिमालयम पिंक रॉक सॉल्ट, यह 24 मंत्र का यूज करती हूँ, नहीं तो आप, यह इस ब्रैंड का भी हिमालयम पिंक रॉक सॉल्ट है, उसका भी यूज कर सकते हूँ, दोनों बहुत अच्छा है, तो मुझे जिससाब से जब मिलता है, उससाब से यूज करती हूँ, तो यह पिंक रॉक सॉल्ट मैं ग्राइंड करके रखती हूँ, यह होल है, यह पावडर बेसिस में ग्राइं का ही यूज करती हूँ और ये चार मेंगस मैं मिल्स कोल के एक ब्रैंड है इसी का ही मैं हूश करती हूँ और यह मुझे बहुत पसंद ऊखरो टर फस्ता मैं डाउन- het करने की उसका पैकट ने इस व्यूश्य नही सी दिखा बाइं और यह каж सो मैं अलमंड यूज करती हूँ, सारे ड्राइफूर्स का मैं लीचे लिंक्स दे दूँगी, आप चेक कर सकते हूँ बाकी जो ड्राइफूर्स है, जैसा ब्लाक रिजिन मैं सेम ब्रैंड का यूज करती हूँ, काला वाला जो किसमी सत है, और जितना मुझे याद आ रहे हैं, मै जो भी मुझे याद आएगा और जो भी मुझे याद आएगा मैं नीचे डिशिशन बॉक्स में लिख के बता दूंगी कौन सा ब्रैंड का मैं यूज करती हूँ, और बाकी जो खड़ा मसाला है, जैसा लॉंग, इलाइची या बड़ी इलाइची यह सारे नीचे लिख आगी मॉल्ड वो दूद में मिला के पीती है, सारे आप सबने देखा है होंगा, काफी सारे फेंज पूछते थे, यह आरिया और गनिक का है, तो इसमें डबबा में डाल के रख्यों, तो उसका पैकेट नहीं है, मैं नीचे डिशिशन बॉक्स में डाल दूंगी, यह इस ट बच्चों को बहुत पसंद आता है, और यह भी और अर्गनिक है, यह दोनों का ही मैं नीचे लिंक दे दूंगी, आप जाके चक कर सकते हो, यह फाम मेड़ वल के ब्रैंड है, इसी का ही मैं यह यूस कटी, यह ब्राउन एग है, बहुत टेश्टी होता है, और यह फ्री रे और मैंने आगे कुछ पिस किया, कुछ प्रोड़क्त के बारे में बरताना भूल गयी, तो आप मुझे कमेंड सेक्से में लेख के बता दीजिएगा, मैं कोशिश करोगी नेच किसी व्लॉग में वो जो जो यूस करती हूँ, उस बारे में मैं एड विटियो शेयर करो, क्यो मुझे जो जो ब्रैंड का जीस ही साब से पसंद है, उस ही साब से मैंने आप सब के साथ शेयर किया, तो आप जाके भी सारे ब्रैंड चेक कर सकते हो, कौन सा आपको पसंद है, आप प्राइकर की भी देख सेकते हो, कौन सा आपको अच्छा लग रहे है, तो ये व्लॉग आ झाल